रजिस्ट्री के बाद भी कब्जा नहीं मिलेगा, आपको property transfer act section 54 के बारे में ज़रूर जान लेना चाहिए। साथियों, ये मैं इसलिए बता रहा हूँ, इस पीडीएफ से, इस कानून से आप अपने ज़मीन के विवाद को भी ख़त्म कर सकते हैं। आप जो भी प्रशासन के अधिकारी हैं उनसे अपनी बात रख सकते हैं विद कानून के साथ। अब देखिए, ये आपके लिए कब आए, कब काम आएगा। कई लोग क्या कर रहे हैं, कई लोगों को मैंने देखा है, मेरे पास ऐसे मैटर्स भी आ रहे हैं जिन लोगों के पास रजिस्ट्री भी है, रजिस्ट्री का म्यूटेशन भी है और उन्हें कब्जा नहीं मिल पा रहा है, ठीक है। या कई लोगों के पास रजिस्ट्री, म्यूटेशन, पोजीशन भी है, वो कहीं बाहर रह रहे हैं और कई बार क्या होता है उनकी ज़मीन पर कोई कब्जा कर ले रहा है। तो आपको प्रॉपर्टी ट्रांसफ़र एक्ट सेक्शन 54 के बारे में जान लेना चाहिए। यहाँ पे मैं आपको बताऊंगा, ठीक है, उसके बारे में जान लेना चाहिए जिससे आपके साथ ऐसी परेशानी ना हो। और अगर मान लीजिए आपकी ज़मीन पर कोई विवाद होता है तो आप इस पीडीएफ से हो सकता है कि प्रशासन को दिखा के मैटर सॉर्ट आउट भी कर लें, ठीक है। चलिए मैं बात करता हूँ एक चीज़ साथियों, और अगर आप किसी भी मैटर पर लीगल advice लेना चाहते, कोई डॉक्यूमेंट चेक करवाना चाहते हैं, या आपने कोई प्रॉपर्टी खरीदी है, खरीदना चाहते हैं, उसका डॉक्यूमेंट्स वेरिफिकेशन करवाना चाहते हैं कि ज़मीन विवादित तो नहीं है, तो हमारा कॉन्टैक्ट नंबर आपको वीडियो के डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। डायरेक्ट कॉल मत करिएगा, व्हाट्सएप पे पहले मैसेज करिएगा, ठीक है। देखिए साथियों, अब यहाँ पे एक चीज़ समझिए, ये विवाद सबसे ज़्यादा ज़मीन के विवाद ये बढ़ क्यों रहे हैं। देखिए हो क्या रहा है कि ज़मीन के कई बड़े-बड़े गाटे हैं, ठीक है। ज़मीन जो है, कई ऐसी ज़मीनें हैं जिनका कोई 200 बीघा का गाटा है, कोई मान लीजिए 100 बीघा का है, कोई 50 बीघा का है, जिसमें 10 काश्तकार हैं, कई गाटे मिंजुमला नंबर हैं, ठीक है ना। तो ऐसे में क्या होता है साथियों, मान लीजिए ए और बी और सी तीन लोग हैं, यानी कि मान लीजिए हम हैं, आप हैं, या मान लीजिए कोई अन्य व्यक्ति है, ठीक है। अब ऐसी कंडीशन में मान लीजिए ए और बी का पोजीशन अभी मौके पर है, कब्जा मौके पर है, आप डिस्प्ले में देख सकते हैं। देखिए पहले पूरा प्रकरण उदाहरण समझा दूं, उसके बाद 54 की कुछ मैं आपको समझाऊंगा। तो साथियों हो क्या रहा है, कई लोग क्या कर रहे हैं, जैसे मान लीजिए ए और बी का कब्जा है, सी का कब्जा नहीं है। सी का कब्जा इसलिए नहीं है कि जमीन मौके पर कम है। अब जमीन मौके पर कम है तो उसका सेक्शन 24 मेड़बंदी करवाया जाए या कुरा डिक्लेरेशन करवाया जाए, तब जमीन पूरी हो, या मान लीजिए पता चले कौन कब्जा किए। सी का कब्जा है नहीं, सी जाता है किसी दबंग व्यक्ति के पास, डी को जमीन बेच देता है कि भाई ये जमीन हमने आपको बेच दी। अब जिसको बेचिए, दबंग को जानबूझ के बेचिए, वो दबंग आके मुझे ए यानी कि ए और बी को परेशान करेगा, जो पहले से काबिज है कि भाई हटिए यहाँ से, और कब्जा भी कर लेता है, ठीक है। कई बार तो हमने देखा है कि लोगों ने प्लॉट खरीद रहे हैं, वो बाहर रह रहे हैं, उनका प्लॉट तोड़ के कब्जा कर लिया। हमारे पास वही ऐसे सैकड़ों मैटर्स आ रहे हैं, ठीक है। कईयों में समाधान भी मिल जाता है उन लोगों को। तो भाई ये चीज़ें आप ध्यान में रखें, ठीक है। तो ऐसी कंडीशन में साथियों, जब कोई रजिस्ट्री के आधार पर आपका कोई डिस्प्यूट चल रहा हो, कोर्ट में, या मान लीजिए आपका बंटवारा नहीं हुआ हो, या किसी ने मान लीजिए गलत तरीके से गलत बंटवारा में चौहद्दी लिख दी हो, ठीक है, या मान लीजिए कोई व्यक्ति रजिस्ट्री करवा के आया हो, वो बिना सीमांकन के आपकी जमीन में विवाद डाल रहा हो, तो आप इस कानून से रोक सकते हैं। ये क्या कहता है कानून, वो आप देखें साथियों। एक क्रेता को अपने विक्रेता से बेहतर स्वामित्व तो नहीं रख सकता, यानी कि भाई जिसने अभी खरीदा है वो उसे जो है पता नहीं कहां पे उसका कब्जा था विक्रेता का, ठीक है। एक सह अंशधारी का अविभक्त अंश विक्रय की विषय वस्तु हो सकता है, किंतु अब देखिए बहुत अच्छी चीज लिखी है इसमें बुक में, किंतु क्रेता को यानी कि जिसने जमीन खरीदी है उसको कब्जा तब तक नहीं दिया जाएगा जब तक कि संपत्ति का विभाजन यानी कि बंटवारा, माप यानी कि सीमांकन या सौंदर्यपूर्ण तरीके से आपसी व्यवस्था से। देखिए कई लोग कहेंगे कि आप तो सब झूठ वीडियो बना रहे हो, ठीक है ना, क्योंकि भाई हमारा ऐसा हम कई मैटर्स देख रहे हैं तुरंत कब्जा मिल जाता है। भाई उसमें जो है ये वाला नियम फॉलो हो रहा है आपसी व्यवस्था से। मान लीजिए हम और आप भाई हैं, ठीक है, और आपने अपना अंश बेच दिया है, ठीक है, किसी सी व्यक्ति को, वो सी व्यक्ति आता है, तो हम और आप बैठ के सौंदर्यपूर्ण तरीके से मामला सॉर्ट आउट कर लेते कि भाई आप इधर अपना कब्जा दे दीजिए, मैं इधर अपना कब्जा आनुपातिक रूप नियमावली 109 से ले रहा हूं, ठीक है, तो मैटर सॉर्ट आउट हो गया, ठीक है। सौंदर्यपूर्ण तरीके से आपसी व्यवस्था से या न्यायालय की डिक्री से ना हो जाए तब तक वहां पे कब्जा नहीं मिलेगा। अब देखिए यहां पे स्पष्ट लिखा है किंतु विक्रेता को कब तक कब्जा नहीं मिलेगा, और ये कंडीशन लगाई गई है, ठीक है। अब देखिए ये आपका किन किन मैटर्स पे कामयाब हो सकता है, जैसा कि मुझे लग रहा है। देखिए हमारा ओपिनियन है, हमारे अनुसार, ठीक है, आप प्रशासन से ये बात रख सकते हो। और एक चीज़ साथियों, और अगर आप इसका पीडीएफ लेना चाहते हो तो मुझसे संपर्क कर सकते हो, कॉन्टैक्ट नंबर वीडियो के डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा, लेकिन डायरेक्ट कॉल मत करिएगा, व्हाट्सएप पे मैसेज करके अपना कॉल बुक करवाएं। देखिए जैसे मान लीजिए साथियों क्या है कि मान लीजिए हम और आप भाई भाई हैं, ठीक है, कई बार क्या होता है कि भाई भाई के झगड़ों में जिसे जिसने रजिस्ट्री कराई है वो बेचारा कब्जा नहीं ले पाता है, ठीक है, और आपने क्या किया, फ्रंट साइड बेच दिया, फ्रंट साइड बेच दिया आपने, लेकिन नियमावली 109 ये कहती है कि भाई सबको आनुपातिक रूप में मिलेगा, ठीक है, नियम नंबर 27 भी कहता है। तो साथियों वहां पे जिसने कब्जा लिया, कब्जा सॉरी रजिस्ट्री जो ली है वो नहीं कर सकता, इस कानून में दिखा दूंगा ये कानून, ठीक है ना। दूसरी बात यह है, कई बार क्या होता है, मान लीजिए साथियों कि आप हमारे पड़ोसी सह खातेदारक हैं, आपका जमीन मान लीजिए 5 बीघा है खतौनी में, लेकिन मौके पर वो 3 बीघा है, आपने किसी को बेच दिया, अब वो आके आके दबंगई दिखा रहा है, विवाद कर रहा है कि नहीं इसमें से हमें दीजिए, ठीक है, तो इसके लिए सीमांकन है भाई, ठीक है। और मान लीजिए भाई भाइयों का डिस्प्यूट चल रहा है तो इसके लिए बंटवारा है भाई, ठीक है, या कोई अन्य मैटर चल रहा है तो उसके लिए न्यायालय की डिक्री है भाई। यानी कहने का मतलब ये है कि भाई अगर आपने कोई रजिस्ट्री करवाई है तो जहां विक्रेता का पोजीशन है, जिसने बेचा उसका पोजीशन है, वहां आप ले लीजिए।
कई कंडीशन में क्या होता है, विक्रेता का पोजीशन कहीं होता ही नहीं है, कई मैटर्स में होता है, मैं हमारे पास कई मैटर्स आ रहे हैं, विक्रेता का कहीं पोजीशन ही नहीं पूरी ज़मीन पे। तो ऐसे में आप लड़िए मत, अगर लड़े तो भूमाफिया लगेगी, किसी को सताइए मत। आप अपना जो है बंटवारा करा लीजिए, सीमांकन करवा लीजिए, या अन्य किसी मान लीजिए डिस्प्यूट चल रहा है तो जब कोर्ट का ऑर्डर आ जाए तो अपना ले लीजिए। हाँ, लेकिन कब्जा है तो अपना कब्जा वहीं पे कर लीजिए जाके। ठीक है साथियों, तो इसी के साथ साथ मैंने आपको बताया कि किस प्रकार से जो है आप अपने मैटर्स जो है वो सॉर्ट आउट कर सकते हैं। और मैंने कई वीडियोस में बताया कि साथियों जब भी आप प्रॉपर्टी खरीद रहे हैं भाई, तो आप जैसे मान लीजिए डबल रजिस्ट्री है, अंश से अधिक विक्रय है, धारा 116 117 जो है वो चेक करिए। कई लोग करते हैं, कई लोग कहते हैं कि बैंक द्वारा मैंने चेक करवा लिया। भाई बैंक 116 117 नहीं चेक करेगी, ठीक है ना। अगर आप केस लड़ोगे तो बैंक का किस्तें आप समय पर दोगे, ठीक है ना। बैंक मान लीजिए ये चेक करेगी डबल रजिस्ट्री तो नहीं, अंश से अधिक विक्रय तो नहीं, लेकिन ये नहीं चेक करेगी कि ये मुंजुमला गाटा है, इसमें 116 117 की कार्रवाई नहीं हुई है, ठीक है। पता चला शाखादारों का आपस में डिस्प्यूट संबंधी विवाद है, ठीक है ना। तो ये विवाद हो सकते हैं ना, ये आपको खुद देखना चाहिए भाई, ठीक है। नहीं देखोगे तो परेशानी होगी। और जो भी दबंग लोग हैं ना, उनके लिए मान लीजिए, जैसे मान लीजिए कोई आपकी ज़मीन पर जबरन कब्जा कर रहा है, तो उसके लिए साथियों अन्य सेक्शन है, सरसरी प्रक्रिया है। जैसे मान लीजिए साथियों धारा एक सौ चौंसठ अभी बी एन एस एस की नई है, ठीक है, और ये धारा 145 है, तो इसके तहत आप एस डी एम से भी रिलीफ ले सकते हैं साथियों, ठीक है। अगर वीडियो अच्छा लगा है तो आप लाइक करें। और एक चीज़ साथियों मैं यहीं पे और कहूँगा, जो भी जूनियर एडवोकेट हैं, अगर आप कुछ स्पेशल सीखना चाहते हो तो आप अभी जाइए इस चैनल को ज्वाइन कर लीजिए ओनली फिफ्टी नाइन रुपये में, ठीक है। और ज्वाइन करने के बाद आपको प्रीमियम स्पेशल वीडियो के नोटिफिकेशन मिलने लगेंगे। जैसे मान लीजिए प्रक्रिया है, रेस्टोरेशन है, ड्राफ्टिंग है, बंटवारा है, ठीक है, कब्जा कैसे हटवाएं उसकी प्रक्रिया है, या न्यायालय के आदेश हैं पी डी एफ सहित, तो वो चीज़ें आपको मिलेंगी ओनली फिफ्टी नाइन रुपये में। तो अभी जाइए ज्वाइन कर सकते हैं आप।